दोस्तों एक बहुत ही बड़ी वैकेंसी निकल के आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, ईएमआरएस में। जी हाँ दोस्तों, EMRS Eklavya model residential school में जो है एक और नई वैकेंसी आ चुकी है। इसमें कितने पद हैं फ्रेंड्स, तो देखिए 6329 पदों पे जो है ये बड़ी भर्ती निकल के आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, इसमें देखिए सबसे पहला जो पोस्ट है वो है टीजीटी के है। टीजीटी में जो है अलग अलग लैंग्वेज के जो है यहाँ पे आपको अलग अलग विषय के जो है टीचर की वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें 5660 पोस्ट है। लाइब्रेरियन की वैकेंसी है, वार्डेनर की वैकेंसी यहाँ पे देख सकते हैं, हॉस्टल वार्डेनर मेल और फीमेल दोनों की वैकेंसी है और इसमें भी अच्छी खासी सीट है, 335 एक में है और 334 एक में है। अब ये देखिए वैकेंसी जो है ये किस तरह की है, देखिए ये एक गवर्नमेंट वैकेंसी है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के द्वारा जो है ये विद्यालय रन किया जाता है। पूरे इंडिया में इनके बहुत सारे विद्यालय हैं जिनका नाम है Eklavya Model Residential School, जहां जो है ट्राइबल्स अफेयर्स के जो भी बच्चे होते हैं वो पढ़ते हैं इस स्कूल में रेसिडेंशियल के तौर पे, और अच्छी क्वालिटी की जो है एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है उन बच्चों को। अब ये जो है national education society for tribal assistant NESTSC, यानी जो है national education society for tribal student, ये एक जो है बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है जो ministry of tribal affairs government of India के द्वारा जो है स्टेबल किया गया है। इसमें जो है मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और जो है ये रिक्रूटमेंट निकाला गया है डायरेक्ट बेसिस से, मतलब ये खुद जो है एग्जाम कंडक्ट कर रहे हैं और खुद जो फॉर्म भरवा रहे हैं। Trained graduate teacher and hostel wardener की वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। हम इस भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी डिस्कस करेंगे। हमने यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंट बातों को जो है हाईलाइट करके रखा हुआ है, तो आप ओवरऑल जो है जानकारी समझ गए होंगे इस भर्ती के बारे में और इस किस तरह की वैकेंसी है। ये गवर्नमेंट वैकेंसी है फ्रेंड्स जो ईएमआरएस के द्वारा निकाला गया है। अब यहाँ पे देखिए इसका फुल नोटिफिकेशन आ चुका है, अभी ऑनलाइन जो है स्टार्ट नहीं हुआ है। देखिए इसका वेबसाइट अभी बहुत ज्यादा स्लो चल रहा है और वेबसाइट बिल्कुल ओपन ही नहीं हो रहा है ईएमआरएस का। तो इसका लास्ट डेट यहाँ पे बोला गया कि online submission application form up to 18 अगस्त 2023, मतलब 18 अगस्त तक जो है फॉर्म भरे जाएंगे, लेकिन ऑनलाइन का डेट अभी नहीं है। बहुत जल्द आपको ऑनलाइन का डेट मिल जाएगा। और यहाँ देखिए टीजीटी के लिए फॉर्म भरेंगे तो पंद्रह सौ रुपये और हॉस्टल वार्डनर के लिए फॉर्म भरेंगे तो एक हजार रुपये आपको एप्लीकेशन फी देना होगा। यहाँ पे एससी एसटी विकलांग को कोई भी फी नहीं देना है फॉर्म भरने के लिए। ये जो हम आपने एप्लीकेशन फी दिखाया ये जो है आपका सिर्फ और सिर्फ जनरल और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स को जो है इतना रुपये एप्लीकेशन फी देना होगा। तो यहाँ पे इन्होंने जो है ओवरव्यू जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है। अब यहाँ पे बोला गया डेट ऑफ एग्जामिनेशन बहुत जल्द आपको नोटिफाई किया जाएगा एनईएसटीएससी की वेबसाइट पे। और एग्जामिनेशन का जो ड्यूरेशन है 180 मिनट होगा टीचिंग स्टाफ के लिए, मतलब टीजीटी पोस्ट के लिए, और 150 मिनट होगा नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए। Admit Card आपको ऑनलाइन जो है जारी किए जाएंगे। अब सबसे बड़ी बात, इसमें जो आपका एग्जाम सेंटर है वो जो है ऑल ओवर इंडिया आपको देखने को मिलेगा। आपको ये नहीं टेंशन लेना है कि हमको एग्जाम बहुत दूर जाना होगा, नहीं नहीं, मैं आपको एग्जाम सेंटर ही पहले दिखाई दूं। देखिए इसमें जो सबसे पहला आपका जो है रिटन एग्जाम होगा। अगर हम लिस्ट ऑफ एग्जामिनेशन सिटीज की बात करें तो देखिए यहाँ पे बिहार में पटना आपको एग्जाम सेंटर, चंडीगढ़ में देख रहे हैं ना यहाँ पे, इस तरह छत्तीसगढ़ में रायपुर है, इस तरह से हर जगह, दिल्ली में न्यू दिल्ली आपको मिलेगा, गोवा में पांजी, गुजरात में गांधीनगर में मिलेगा, हरियाणा में चंडीगढ़ में आपको मिल जाएगा, हिमाचल प्रदेश में शिमला में आपको एग्जाम सेंटर मिल जाएगा। तो आप जिस राज्य के हैं वहां की राजधानी में आपको जो है, जो मेजर सिटीज है वहां पे आपको जो है एग्जाम सेंटर देखने को मिलेंगे। तो एक सौ सैंतीस एग्जाम सेंटर इनके द्वारा जो है यहाँ पे बनाया गया है। उत्तर प्रदेश में लखनऊ आपको मिलेगा, देख रहे हैं, उत्तराखंड में देहरादून, वेस्ट बंगाल से है तो कोलकाता में आपको एग्जाम सेंटर देखने को मिल जाएगा। तो ये सबसे बड़ी बात है, आप एग्जाम सेंटर आपके अपने ही राज्य में देना होगा। अब हम बात करते हैं इसके और भी जानकारी के बारे में। देखिए यहाँ पे सबसे पहले बोला गया है, यहाँ आप देख सकते हैं ऑनलाइन मोड में आपको फॉर्म को भरे जाएंगे। तो जैसे इसका आवेदन शुरू होता है, मैं आप लोगों को एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा कैसे फॉर्म को भरना है, तो पहले आप वो वीडियो देख लीजिएगा। हालांकि अभी फॉर्म जो है स्टार्ट नहीं हुआ अच्छे तरीके से। अब यहाँ no fee is required to be candidates S C S T विकलांग, मतलब एस सी एस टी विकलांग को कोई भी फी आपको नहीं देना है फॉर्म भरने के लिए। इतना आपको समझ में आ गया, मतलब जो एप्लीकेशन फी है वो सिर्फ और सिर्फ जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को ही देना है फॉर्म भरने के लिए। अब यहाँ पे मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया तीन हजार छह हजार तीन सौ उनतीस पदों पे जो है ये वैकेंसी टोटल यहाँ पर रहने वाली है। अब यहाँ पे टीजीटी की बात करते हैं कि टीजीटी में कितनी जो है पोस्ट है, तो यहाँ देखिए आपको सब्जेक्ट वाइज जो है दिखाया गया है। ये टीचर की वैकेंसी है तो हिंदी के कितने इनको टीचर चाहिए, इंग्लिश के, मैथ के, सोशल साइंस के, साइंस के, इस तरह से देख सकते हैं। विषय वाइज जो है इनको टीचर चाहिए तीन हजार तीन सौ ग्यारह यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद से यहाँ पे जो है लैंग्वेज के टीचर चाहिए, जैसे कि बंगाली, गुजराती, कन्नड़, मलयालम, मणिपुरा, मराठी, ओडिया, तेलुगु, उर्दू, देख रहे हैं ना, संस्कृत, इस तरह से देख सकते हैं। यहाँ पे जो है सबसे ज्यादा जो है छह सौ बावन पदों वैकेंसी है जो लैंग्वेज के स्पेशल इनको टीचर चाहिए, देख रहे हैं। इसके बाद से यहाँ पे जो है टीजीटी जो मिक्सलेनियस कैटेगरी के टीचर है, जैसे कि म्यूजिक टीचर चाहिए इनको टोटल जो है तीन सौ बीस, आर्ट्स के जो है तीन सौ बयालीस टीचर चाहिए, पीटी के लिए जो है यहाँ पे जो फिजिकल टीचर होते हैं तीन सौ इक्कीस चाहिए, पीटी फीमेल तीन सौ पैंतालीस चाहिए, लाइब्रेरियन के देख सकते हैं तीन सौ उनहत्तर पदों पे इनको जो है वैकेंसी निकाली गई है। तो सबके लिए मौका है फ्रेंड्स। अभी हम आगे चल के जो डिस्कस करेंगे एज लिमिट के बारे में, इसकी वजह से एज में किसको छूट मिलेगा, इस पोस्ट पे आवेदन देने के लिए आपको क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, सीटेट चाहिए कि नहीं चाहिए, क्या चाहिए, सब चीज हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। सोलह सौ संतानवे पदों पर जो है मिक्सलेनियस कैटेगरी के टीचर को यहाँ पे जो है वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। इसके बाद से नॉन टीचिंग पोस्ट में आ जाता है हॉस्टल वार्डेनर जो मेल के लिए है, यहाँ पे देख सकते हैं तीन सौ पैंतीस है, और हॉस्टल वार्डेनर फीमेल के लिए जो है तीन सौ चौंतीस। टोटल यहाँ पे जो है छह सौ उनहत्तर पदों पे हॉस्टल वार्डेनर की वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। अब यहाँ पे बोला गया कौन लोग आवेदन करेंगे, तो ओनली इंडियन सिटीजन जो है फॉर्म को भरेंगे, यानी आप इंडिया के किसी भी राज्य से आते हैं तो फॉर्म को आवेदन दे सकते हैं। और जो भी क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट है, जो भी नेसेसरी सर्टिफिकेट है, वो सब जो आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के समय जो है ओरिजिनल आपको प्रोड्यूस करने हैं। और जो भी एज लिमिट है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, वो सब जो है आपको 18 अगस्त 2023 तक जो है काउंट करे जाएंगे। अगर आपको बोला जा रहा है कि आपकी मैक्सिमम उम्र जो है 35 वर्ष यहाँ पे काउंट करे जाएंगे, तो आप किस डेट को काउंट करेंगे, तो 18 अगस्त 2023। और 18 अगस्त 2023 तक जो है आप एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो है फुलफिल कर रहे हैं सारा चीज, तो आप फॉर्म को भरेंगे। अब यहाँ पे देखिए पोस्ट का जो है सैलरी बताया गया है कि किस पोस्ट के लिए क्या सैलरी है। तो अगर आप टीजीटी के लिए फॉर्म भरेंगे, English, Hindi, mathematics, science, social science या थर्ड लैंग्वेज या लाइब्रेरियन के लिए, तो इसमें आपको सैलरी जो है लेवल 7 देखने को मिलेगा, जो कि शानदार सैलरी है। चौवालीस हज़ार नौ सौ लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक आपकी सैलरी मिलेगी। इसके अलावा जो अलाउंसेंस है वो अलग है, ये बेसिक सैलरी आपको पे मैट्रिक में दिखाया गया है। अदर टीजीटी जो मिसलेनियस है, जैसे कि म्यूजिक, आर्ट्स और पीटी के जो टीचर हैं, उनके लेवल 6 की सैलरी मिलेगी, थोड़ा सा कम मिलेगा, देख रहे हैं ना। इसकी वजह से हॉस्टल वार्डनर की सैलरी जो है आपको लेवल 5 देखने को मिलेगी, ये भी जो है थोड़ा सा कम है लेवल 6 से। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस प्रकार से इनका एग्जाम कंडक्ट होगा। तो देखिए यहाँ पे OMR base pen paper mode में आपका होगा, यानी ऑफलाइन आपका एग्जाम जो है कंडक्ट करे जाएंगे। और यहाँ पे choice of medium of question और एग्जाम पेपर बताया गया है। तो हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपका जो यहाँ पे मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन रहने वाला है, जो एग्जाम का माध्यम है। और यहाँ पे एक और एग्जाम होगा जो लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी टेस्ट होगा, जो कि 30 मार्क्स का रहने वाला है। तो ये आपके लोकल रीजनल लैंग्वेज में भी यहाँ पे रहने वाले हैं। ये आपको ऑप्ट करना है, जब फॉर्म भरेंगे तो उसमें पूछेगा कि आप अपना लैंग्वेज ऑप्ट करिए जिसका आप एग्जाम देना चाहते हैं, तो वो फॉर्म भरते समय पता चलेगा कि कौन कौन सा लैंग्वेज वहाँ पे आ रहा है। तो ये आपके एग्जाम रहेंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे 120 मार्क्स के, और लैंग्वेज से जो है 30 क्वेश्चन रहेंगे 30 मार्क्स के। अब यहाँ नीचे में देखिए आपको बताया गया है कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आएंगे। तो यहाँ देखिए सबसे पहले 6 पार्ट में यहाँ पे जो है बताया गया कि आपका जो है क्वेश्चन पेपर रहेंगे। पार्ट 1 में जो है जनरल अवेयरनेस से 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स के, रीजनिंग से 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स के, नॉलेज ऑफ आईसीटी से 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स के, टीचिंग एप्टीट्यूड से जो है 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स के। इतना आपको समझ आया, यानी पचास, चालीस क्वेश्चन जो है 40 मार्क्स के आपको यहाँ पे 4 सेक्शन खत्म। अब जो है आता है पार्ट 5। अब यहाँ पे पार्ट 5 में बोला गया है कि डोमेन नॉलेज से आपके क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें 80 क्वेश्चन रहेंगे 80 मार्क्स के। और यहाँ दिया गया है कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन रहेंगे, देख रहे हैं ना। तो ये पीटी के लिए यहाँ पे बोला गया Khelo India, fit India, other similar programme से आपके क्वेश्चन रहेंगे। एनईपी 2022 से क्वेश्चन रहेंगे। इसके बाद से पेडागोजी से भी आपके क्वेश्चन रहेंगे, जो स्टडी बेस्ड क्वेश्चन रहेगा। उसके बाद से सब्जेक्ट स्पेसिफिक Syllabus भी आपके रहेंगे, जो डिफिकल्टी लेवल रहेगा ग्रेजुएशन, तो उससे भी क्वेश्चन रहेंगे। तो इस तरह से देख सकते हैं 80 जो है क्वेश्चन 80 मार्क्स के रहेंगे और जो टेस्ट होगा वो 3 घंटे का ड्यूरेशन आपको यहाँ पे मिलेगा। और उसके बाद से अगला जो पार्ट आता है 6 आता है, वो आता है लैंग्वेज से। तो लैंग्वेज से भी आपके क्वेश्चन यहाँ पे रहेंगे और यहाँ पे भी जो है 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स के आपको रहने वाले हैं। और यहाँ पे बोला गया कि the part, this part is qualifying in nature only, minimum 40 marks, मतलब, मतलब जो है 30 में से 40% आपको जो है क्वालिफाई करना मैंडेटरी, मतलब 40% आप लैंग्वेज में नहीं लाएंगे तो फिर आप जो है डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। तो ये भी आपको बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है, 40% लैंग्वेज जो है एक क्वालिफाई नेचर होगा, बट आपको 40% कम से कम लाना आपको मैंडेटरी होगा। अब यहाँ पे देखिए आपका जो लैंग्वेज है वो यहाँ पे जो है आपको दिया हुआ है, देख रहे हैं यहाँ पे।
बोला गया for all subject of TGT part एक से लेकर चार तक will be common और पार्ट पांच से लेकर part six will be as per option exercised. मतलब यहाँ पे जो ऑप्शंस आप देंगे उससे अकॉर्डिंग जो है पार्ट पांच से लेकर पार्ट सिक्स तक जो है यहाँ पे रहेंगे। तो ये फॉर्म भरते समय लैंग्वेज आपको जो है ऑप्शन आएगा, आप चूज कर लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग क्या आप जो है लैंग्वेज वहां पे रखना चाहते हैं। इसके बाद से यहाँ पे जो हॉस्टल वार्डनर के जो आपके रहेंगे Syllabus, वो एग्जाम पैटर्न वो आप देख सकते हैं 120 मार्क्स के रहने वाले हैं। इसमें बोला गया है कि इसमें भी जनरल अवेयरनेस से 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स के, रीजनिंग रहेंगे 20 क्वेश्चन, नॉलेज ऑफ आईसीटी रहेंगे, knowledge of POCSO and children safety के लिए रिलेटेड आपको क्वेश्चन रहेंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव एटीट्यूड से क्वेश्चन रहेंगे, लैंग्वेज कंपिटेंसी से भी आपके यहाँ पे क्वेश्चन रहेंगे जो हिंदी या जनरल इंग्लिश या रीजनल लैंग्वेज 10 मार्क्स के रहेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको बोला गया 120 क्वेश्चन 120 मार्क्स के आपके रहेंगे। इसमें आपको यानी ढाई घंटा आपको जो यहाँ पे समय मिलेगा आपको यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद से बोला गया मार्किंग जो है आपका स्कीम रहेगा, एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहेगा, जो आप सही आंसर करेंगे उसका एक आंसर आपका सही रहेगा तो एक नंबर दिया जाएगा। वही अगर आप इनकरेक्ट क्वेश्चन अगर आप करते हैं तो आपका जो है 0.25 का निगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे दिया गया है। अब यहाँ पे बोला गया कि अगर आपको डिटेल Syllabus चाहिए तो आप जो इनके ऑफिशियली वेबसाइट पे अपेंडिक्स वन जो है डाउनलोड कर सकते हैं, जहाँ पे आपको डिटेल Syllabus मिल जाएगा। उसके बाद से यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर दिया गया, अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है फॉर्म भरने में या Admit Card नहीं डाउनलोड होने में तो ये मेल आईडी है, इनका फोन नंबर है, आप यहाँ पे जो है संपर्क कर सकते हैं, यहाँ पे आपको बताया गया है। इसके से देखिए फॉर्म भरते समय आपको जो है जब भी आप फोटो इस्तेमाल करेंगे फॉर्म भरते समय, उस समय क्या करेंगे ना, आप एक्स्ट्रा फोटो जरूर अपने पास रखेंगे, क्योंकि यहाँ पे बोला गया है कि प्रिंटेड कॉपी Admit Card लगेगा। जब आपका Admit Card आएगा तो एग्जाम सेंटर पे, टेस्ट सेंटर पे आपका रहेगा तो printed copy of admit card और एक जो है पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी आपको लगेगा जो आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म पे दिया हुआ है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे आपको बता दिया ताकि आप जो है फॉर्म भरते समय एक्स्ट्रा फोटो अपने पास रखें जो आप फॉर्म भरते समय दे रहे हैं उसी में से। इसके वजह से आईडी प्रूफ लगता है, वो सब आपको पता ही है। इसके बाद यहाँ पे आपको बोला गया है कि एज लिमिट और क्वालिफिकेशन। देखिए यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट बातें हैं। यहाँ पे बोला गया टीजीटी के लिए, टीजीटी के जो एज लिमिट है 35 वर्ष से ज्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए और एससी एसटी ओबीसी को जो छूट मिलता है, एससी एसटी को 5 साल, ओबीसी को 3 साल का, तो वो छूट आपको मिलेगा। यानी यहाँ पे एस सी एस टी से होगा तो उनका जो है 40 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और ओबीसी कोई होगा तो उनका 38 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बाकी जनरल और ईडब्ल्यूएस को जो है 35 वर्ष से ज़्यादा उम्र यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ पे टीजीटी इंग्लिश, हिंदी और third language, mathematics, science, social science के लिए क्या क्वालिफिकेशन है, तो यहाँ पे बोला गया देखिए अगर आप जो है 4 ईयर इंटीग्रेटेड डिग्री किए हैं किसी भी रीजनल कॉलेज से तो भी फॉर्म आप भर सकते हैं। अथवा में बोला गया है कि बैचलर ऑनर्स डिग्री अगर आपने किया है उस कंसर्न सब्जेक्ट में, जिस भी सब्जेक्ट के लिए आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो भी फॉर्म भर सकते हैं। बैचलर डिग्री जो है आपके पास होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, और साथ साथ जो आपने जो है 3 इयर्स का जो है डिग्री कोर्स आपने किया हुआ है किसी भी आ, मतलब स्टडी रिक्वायर्ड सब्जेक्ट, जिस सब्जेक्ट से आप फॉर्म भरना चाहते हैं, मान लीजिए आप जो है मैथमेटिक्स से फॉर्म भरना चाहते हैं तो मैथमेटिक्स आपका 3 साल जो है होना चाहिए, तो यह फॉर्म को भर सकते हैं। इसके वजह से यहाँ पे नोट दिया गया है कि आपका जो इलेक्टिव सब्जेक्ट लैंग्वेज है वो कंबाइंड होना चाहिए इस तरह से। देखिए अगर आप टीजीटी हिंदी के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो हिंदी एज अ सब्जेक्ट होना चाहिए and all three years degree course आपके साथ उसमें होना चाहिए। देख रहे ना, इंग्लिश से भरना चाहते हैं तो इंग्लिश आपका जो है एज अ मेन सब्जेक्ट होना चाहिए, तीन साल आप पढ़ाई किए हुए। इसी तरह से मैथमेटिक्स के लिए भरना चाहते हैं तो बैचलर डिग्री होना चाहिए मैथमेटिक्स में अलॉन्ग विथ फिजिक्स एंड इसमें से कोई केमिस्ट्री या इलेक्ट्रॉनिक्स या कंप्यूटर साइंस या स्टेटिक्स, मतलब फिजिक्स होना ही चाहिए और मैथ भी होना चाहिए, साथ साथ इसमें से कोई एक और होना चाहिए। तो इस तरह से कॉम्बिनेशन इन्होंने दे दिया है, जिस भी विषय के लिए आप फॉर्म भरना चाहते हैं वहां पे आपको जो है कॉम्बिनेशन दिया हुआ है, आप देखेंगे आप अपने अकॉर्डिंग किस विषय के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं। इसके अलावा फॉर ऑल टीजीटीज, मतलब जितने भी टीजीटी कैंडिडेट्स हैं उनको जो है बोला गया है कि सीटेट आप क्वालिफाई हैं तो आप फॉर्म को भरेंगे और साथ साथ आपको BED डिग्री भी आपके पास होनी चाहिए तो फॉर्म को भरेंगे। ये आपका जो है शैक्षणिक योग्यता हो गया और ये आपका जो है प्रशैक्षणिक योग्यता हो गया, समझ रहे ना। तो ये भी आपको मैंडेटरी है, यहाँ पे आप देख लेंगे। इसको से टीजीटी म्यूजिक के लिए बोला गया है कि 35 वर्ष और एसेंशियल क्वालिफिकेशन बोला गया बैचलर डिग्री है म्यूजिक से तो आप फॉर्म को भरेंगे। इसको से टीजीटी आर्ट के लिए बोला गया है कि अगर आपने फाइन आर्ट्स में या क्राफ्ट में जो है डिग्री किया हुआ है या बीए डिग्री है फाइन आर्ट में तो आप फॉर्म भर सकते हैं इस वाले पोस्ट पे आर्ट के लिए। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए बोला गया कि अगर आपने एसेंशियल क्वालिफिकेशन में फिजिकल एजुकेशन से बैचलर डिग्री किया है तो फॉर्म को आप भर सकते हैं। टीजीटी लाइब्रेरियन के लिए देखिए बोला गया है कि अगर आपने डिग्री किया हुआ है लाइब्रेरी साइंस से या अगर आपने जो है ग्रेजुएशन के साथ साथ वन ईयर का डिप्लोमा किया हुआ है लाइब्रेरी साइंस से तो फॉर्म आप भर सकते हैं। इसमें भी उम्र पैंतीस वर्ष मैक्सिमम बोला गया है। हॉस्टल वार्डनर की बोला गया है कि अगर आपने बैचलर डिग्री किया हुआ है किसी भी विषय से तो आप हॉस्टल वार्डनर के लिए फॉर्म भर सकते हैं। या बोला गया है फोर ईयर का अगर आपने जो है इंटीग्रेटेड डिग्री कोर्स किया हुआ है किसी भी रीजनल जो है कॉलेज से तो भी आप फॉर्म को भर सकते हैं। तो यहाँ पे ये सारे क्वालिफिकेशन है, एज लिमिट है। इसके वजह से बोला गया है कि in case of candidates applying for the post of TGT should have valid CTET certificate. जो भी टीजीटी कैंडिडेट्स के लिए फॉर्म भर रहे हैं उनको जो सीटेट सर्टिफिकेट होना मैंडेटरी है। अब आप लोग सोचिएगा कि सीटेट का पेपर वन की पेपर टू, तो देखिए इसमें टीजीटी की वैकेंसी है, ट्रेन ग्रेजुएट टीचर, तो इसमें पेपर टू की ही यहाँ पे जो है आपका मैंडेटरी है फॉर्म भरना। तो पेपर टू आप क्वालिफाई हैं सीटेट के तो आप यहाँ पे फॉर्म को आवेदन करेंगे। अब यहाँ देखिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया एज रिलैक्सेशन मिलता है, तो यहाँ देखिए एस सी एस टी को पाँच साल और ओबीसी को तीन साल का यहाँ पे छूट मिलता है अपर एज में। बाकी और भी कई सारे लोगों को यहाँ पे छूट मिलता है, आप यहाँ पे देख लेंगे। तो फ्रेंड्स हमने आपको ओवरऑल जानकारी सारा का सारा दे दिया है। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। और यहाँ पे मैंने आपको स्टार्टिंग में एग्जाम सिटी बता दिया था, तो एग्जाम सिटी सबसे नीचे वाले पेज पे है। अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है तो मैंने आपको लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, आप क्लिक करके जो है इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और अपने स्तर से भी जो पढ़ सकते हैं। I hope friends आपको जानकारी मिल चुका होगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।